There are million ways to make money in stock market. The irony is that they are all very difficult to find. By Jack Schwager. Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, स्टॉक मार्केट में पैसे कमाने के लाखों तरीके हैं, बट हमें लाखों तरीके ही चाहिए। हमें चाहिए एक या दो तरीके, एक या दो सेटअप जिससे हम पैसे कमा सकें, एक सस्टेनेबल इनकम जनरेट कर सकें स्टॉक मार्केट से। आज उन्हीं में से कुछ इंपॉर्टेंट पैटर्न मैं आपको सिखाने वाला हूं। आज का पैटर्न बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये most of the time work करता है। एक पुराना ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है, एक रिवर्सल पैटर्न है जिसका नाम है डबल बॉटम। आपने थंबनेल में जरूर देख लिया होगा, डबल बॉटम या फिर जिसे मैं कहता हूं डब्ल्यू पैटर्न। दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक सिक्का, मैं हूं एक full time trader and investor और मैं आपको वेलकम करता हूं अपने educational channel students of market में। दोस्तों, इससे पहले कि हम पैटर्न पे आगे जाएं, सबसे पहले हम समझते हैं लॉजिक क्या है इसके नाम के पीछे, लॉजिक बिहाइंड द नेम। उसके लिए मैं ले चलता हूं आपको स्क्रीन पर और इसकी पिक्चर दिखाता हूं सबसे पहले, और उस पर समझते हैं हम लॉजिक क्या है। ठीक है दोस्तों, मैं आप लोगों को यहाँ पे सिखाता हूँ कि डबल बॉटम पैटर्न क्या होता है या डब्ल्यू पैटर्न भी कहते हैं इसे। मैं डब्ल्यू पैटर्न ज़्यादा कहना पसंद करता हूँ, बट स्टॉक मार्केट की लैंग्वेज में इसे डबल बॉटम कहा जाता है। इस, इस नाम के पीछे कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं है, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। डबल बॉटम मतलब ये पैटर्न आकर दो बार बॉटम टच करता है, इसलिए इसे डबल बॉटम कहा जाता है। कोई ज़्यादा लॉजिक नहीं है, कोई टाइम वेस्ट नहीं करेंगे लॉजिक समझने में, सिंपल सी बात है। अगेन, ये हो गया बॉटम वन, ये हो गया बॉटम टू। कई बार स्टॉक तीसरी बार भी नीचे आता है ऊपर जाने से पहले, तो उसे हम ट्रिपल बॉटम कह देते हैं। और कोई डिफरेंस नहीं है, कोई ज़्यादा गहरा लॉजिक नहीं है इसके नाम के पीछे। जैसे मैंने आपको पोल एंड फ्लैग और हेड एंड शोल्डर पैटर्न वगैरह सिखाए थे, उनके नाम के पीछे काफ़ी गहरे लॉजिक्स थे, बट ये बहुत ही सिंपल है इसका नाम। और इसे डब्ल्यू पैटर्न भी कहते हैं क्योंकि इसकी शेप एक डब्ल्यू की तरह निकल कर आती है। आप सब लोग डब्ल्यू जानते ही होंगे। So this is W, that's it, that is the logic behind the name. So दोस्तों, यही लॉजिक है इसके नाम के पीछे, उससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है। साइकोलॉजी क्या है इस पैटर्न के पीछे, वो जानना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम साइकोलॉजी जरूर समझेंगे कि इस पैटर्न के पीछे क्या साइकोलॉजी है, क्यों इस पैटर्न की वजह से सेलिंग बाइंग में कन्वर्ट हो जाती है। बट उससे पहले एक बार इसकी फॉर्मेशन समझते हैं। तो अगेन मैं आपको trading व्यू पे लेके चलता हूँ, जहाँ पर हम अक्सर समझते हैं फॉर्मेशन ऑफ दिस पैटर्न।
ठीक है, तो हम trading व्यू पे आ गए हैं। मैं टूल्स का यूज़ करूँगा। ये हमारा प्राइस एक ड्रॉप कर रहा है तो मैं इसको बनाऊंगा रेड लाइन में। देन अगला प्राइस यहाँ से हमारा अपवर्ड मूव किया तो इसको बनाऊंगा मैं ग्रीन। देन नेक्स्ट प्राइस हमारा यहाँ से नीचे आया तो इसको बनाऊंगा मैं अगेन रेड। एंड फिर हमारा प्राइस यहाँ से ऊपर निकला तो इसको मैं बनाऊंगा ग्रीन। परफेक्ट। जो डबल बॉटम है एक रिवर्सल पैटर्न है। दोस्तों अगेन अगर आपको रिवर्सल पैटर्न क्या होता है, कॉन्टिन्यूशन पैटर्न क्या होता है ये नहीं पता है, सो मेरी चार्ट पैटर्न वाली वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में दे, दे दूंगा, आप वहां जाकर सीखिए कि क्या होता है रिवर्सल और कंटिन्यूशन पैटर्न, और आपको अच्छे से समझ में आएंगे तब ये पैटर्न। अभी के लिए मैं आपको बता देता हूँ ये रिवर्सल पैटर्न है। रिवर्सल पैटर्न मतलब ये है कि जो ट्रेंड चलता आ रहा है उस ट्रेंड को ये पैटर्न रिवर्स कर देता है, तो उसे रिवर्सल पैटर्न कहते हैं। और जो डबल बॉटम पैटर्न है इससे पहले एक ट्रेंड होना जरूरी है और वो ट्रेंड होगा डाउन ट्रेंड। मैंने यहाँ पर सीधी लाइन खींची है, बट आई होप आप सब लोग ट्रेंड समझते हैं कि ट्रेंड क्या होता है और तभी आप लोग पैटर्न सीख रहे हैं। तो ट्रेंड ऐसा होता है कि बाजार में स्टॉक ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके गिरता हुआ आ रहा है, ठीक है ना, उसे कहते हैं डाउन ट्रेंड। तो यहाँ पर ये जो रेड लाइन है ये एक डाउन ट्रेंड बता रही है कि डाउन ट्रेंड है, स्टॉक लगातार गिरता आ रहा है और गिरते गिरते एक जगह पर बे स्टॉप करता है, स्टॉप करके वहां से बाउंस बैक करता है। तो जो हम जहां से ये बाउंस बैक कर रहा है हम इसे कहते हैं सपोर्ट। दोस्तों अगेन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, आप ये चीज़ नहीं जानते हैं तो इसके लिए भी अगेन मैं आई बटन में आपको एक वीडियो दे दूंगा, इसके लिए मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखी है, आप जाकर आई बटन में मेरी वो वीडियो देखिए, आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अच्छे से समझ में आ जाएगा। Support and resistance are very important fundamental technical, that means इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेक्निकल कुछ है ही नहीं। जब तक आपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को नहीं सीखा तब तक आपने टेक्निकल एनालिसिस को नहीं सीखा। ये समझ लीजिए कि जैसे लेटर सेंटेंस बनाने के लिए ए बी सी डी सीखनी पड़ती है, मैथमेटिक्स की बड़ी से बड़ी चीज़ सीखने के लिए पहले one plus two one plus minus वगैरह सीखना पड़ता है हमें। उसी तरह से टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जब तक हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस नहीं पता है तब तक प्रॉब्लम है। तो यहाँ से गिरता गिरता आया स्टॉक, उसने सपोर्ट लिया, ये बेस बनाया और वहाँ से एक जंप लिया, जंप लेकर यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करी।
और इस रेजिस्टेंस को हम इस पैटर्न में नाम, नाम देते हैं नेकलाइन का, और इस सपोर्ट को हम नाम देते हैं बॉटम का। तो यहाँ से स्टॉक हमारा नीचे आया, स्टॉक बॉटम आउट हुआ, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेकर ऊपर निकला और कहीं पे रेजिस्टेंस ली। ये रेजिस्टेंस जहाँ से ये ट्रेंड शुरू हुआ है उससे, उससे नीचे ही होगी, उसके बराबर नहीं होगी, और वहाँ से फिर गिरना शुरू कर दिया। अब इस, अब इस स्टॉक ने, मैं नहीं कहूँगा कि एक्चुअली सेम जगह से सपोर्ट लिया जहाँ से पहली बार लिया था, लेकिन उसके आसपास से सपोर्ट लिया। अब कैसे आसपास होता है वो मैं आपको आगे चार्ट में एग्जांपल्स के थ्रू अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा, so you don't have to worry about that at all. यहाँ पे हम समझते हैं कि यहाँ पे दोबारा इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट टू बना हमारा, और इसको हम बॉटम टू भी बोलेंगे टेक्निकल लैंग्वेज में। बॉटम टू बना हमारा, सो ये बॉटम वन था, ये बॉटम यहाँ लिखता हूँ, ये बॉटम वन था, ये बॉटम टू हो गया, और यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर निकला स्टॉक, और इस बार उसने यहाँ पर वेट नहीं किया, इस नेक लाइन को और रेजिस्टेंस को तोड़ दिया और तोड़कर ऊपर निकल गया। तो ये हमारा बन गया double bottom, double bottom pattern. कितना सिंपल है दोस्तों, बहुत सिंपल है, बहुत इजी है। ये पैटर्न इतना इजी है, इतना बढ़िया वर्क करता है। मैं बहुत फ़ैन हूँ इस पैटर्न का, क्योंकि जब बाज़ार गिरता है तो बाज़ार ने घूमना तो है ही, कहीं ना कहीं से तो घूमना है, ऊपर उठना ही है वापस। तो ये पैटर्न मुझे एंट्री दिलाता है। अननेसेसरी मैं गिरते हुए कहीं भी बाय नहीं कर सकता, तो मुझे ये पैटर्न बताता है कि अब बाय कर ले, अब खरीदने का समय आ गया है। तो बहुत अच्छा पैटर्न है, बहुत अच्छी एंट्री दिलाता है, इन्वेस्टिंग के लिए हो, trading के लिए हो, बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला पैटर्न है। I really like this pattern, और आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा अगर आप प्रैक्टिस करोगे और ट्रेड लोगे। चलिए बाकी इसकी आगे फॉर्मेशन को और समझते हैं। तो बिल्कुल सिंपल हम समझ गए, डबल बॉटम क्यों, पहला बॉटम, दूसरा बॉटम, और ये है नेक लाइन, इसे हम सपोर्ट कहते हैं। ये सपोर्ट एरिया हो गया हमारा, ये हमारा रेजिस्टेंस एरिया हो गया। अगेन स्टॉक नीचे आया, सपोर्ट पे बाउंस किया, रेजिस्टेंस पे जाके नीचे आया, फिर उस एरिया के आसपास फिर दूसरी बॉटम बनाई, दो बार बॉटम बनाई, और जब नेक्स्ट टाइम निकला तो उसने रेजिस्टेंस को तोड़ दिया। दैट मीन्स जो ये स्ट्रक्चर चलता आ रहा था वो स्ट्रक्चर चेंज हो गया, और इसे कहते हैं हम चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। इस चीज़ को चेंज ऑफ स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। तो जब चेंज ऑफ स्ट्रक्चर होता है तो हमारा मार्केट में ट्रेंड चेंज होता है। एक्चुअली अब तक क्या हो, होता आ रहा होगा, स्टॉक ऐसे करके गिरता आ रहा होगा, फिर उठता होगा, फिर गिर जाता होगा, फिर उठता होगा, फिर गिर जाता होगा, फिर उठता होगा, फिर गिर जाता होगा। लेकिन इस बार क्या हुआ, उठा, नीचे आया, ये तोड़ा नहीं और निकल गया। तो ये हो गया चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, मतलब जो डाउन ट्रेंड चल रहा था वो फिनिश हो गया इस पैटर्न की वजह से। तो इसलिए ये पैटर्न इतना इम्पोर्टेंट है, एक रिवर्सल पैटर्न कहलाता है और इसे चेंज ऑफ स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। तो हम फॉर्मेशन समझ गए। अब ये पैटर्न आप इंट्राडे में यूज़ कर सकते हैं, जैसे फाइव मिनट चार्ट या फिफ्टीन मिनट चार्ट में मैं आपको दिखाऊंगा। आप इसको स्विंग ट्रेड के लिए थर्टी मिनट चार्ट या वन आवर चार्ट में बहुत अच्छा वर्क करता है। अगर स्विंग ट्रेड लेनी है तो आपने, मैं स्विंग ट्रेड के लिए वन आवर चार्ट फॉलो करता हूँ। और आपको अपोजिशनल जाना है तो डेली चार्ट पे ये पैटर्न बहुत खूबसूरत वर्क करता है। डेली चार्ट पे तो अगर आपको ये पैटर्न मिल जाए और एक अच्छी एंट्री मिल जाए तो आप समझ लीजिए आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला है। ये ऐसा पैटर्न है जिस जिसकी कैपेबिलिटीज़ आपको बड़े प्रॉफिट्स दिलाने की है, छोटे प्रॉफिट नहीं, एक बड़े प्रॉफिट्स दिलाने की है, और वो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे मिल सकते हैं। तो हम समझ गए इस पैटर्न को, फॉर्मेशन को समझ गए, और ये भी समझ गए कि ये हर टाइम फ्रेम पे काम करता है। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में ही बोला था और इस वीडियो में ही बोला था कि मेरी वीडियोस लंबी होती है, मैं कोशिश करता हूं कि मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूं। कई बातें मैं बार-बार रिपीट करता हूं, कुछ लोगों को बोरिंग लगती होगी, लेकिन मैं ये सोचकर रिपीट करता हूं कि सब लोग सेम पेस पे नहीं होते। आप में से कुछ लोग होंगे जो आधी से ज़्यादा बातें जानते होंगे, अगर मैं पाँच मिनट में समझाऊंगा तब भी समझ में आ जाएगी। कुछ लोग ऐसे होंगे जो थोड़ा समझते होंगे, थोड़ा बताऊंगा समझ में आ जाएगा। कुछ लोग ऐसे होंगे जो बिल्कुल नहीं जानते, पहली बार सीख रहे हैं तो उनको बार-बार बताना पड़ता है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो थोड़ा स्लो सीखते हैं, हर किसी की अपनी अपनी कैपेबिलिटी होती है। कुछ लोग थोड़ा स्लो सीखते हैं तो उनके लिए मुझे बार-बार रिपीट करना पड़ता है। आप कह सकते हैं कि दोस्तों जिन जो लोग स्लो सीखते हैं वो बार-बार रिपीट करके देख लेंगे, बात ठीक है आपकी, लेकिन मेरे रिपीट करने और उनके बार-बार रिपीट करके देखने में फ़र्क होता है, इसलिए मैं टाइम लेकर ही समझाता हूँ। अगर आप स्मार्ट हैं, बहुत तेज़ है, जल्दी समझ सकते हैं, तो आप स्पीड 1.25 करके देख सकते हैं। प्रेफरेबल नहीं है कि स्पीड बढ़ा के देखें, लेकिन हाँ फिर भी अगर आप समझते हैं पैटर्न को तो आप स्पीड बढ़ाकर देख सकते हैं। अगर आप समझते हैं कि आप स्मार्ट हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं, there is no problem with that. Again मैं यहाँ पे एड्रेस करना चाहूँगा नए व्यूवर्स को। दोस्तों, स्टूडेंट्स Of Market एक एजुकेशनल चैनल है जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टिंग और trading सिखाता है।
हम यहाँ पर आपको कंप्लीट कोर्स करा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब में स्टॉक मार्केट के बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक हम सब कुछ सिखाने वाले हैं। बेसिक्स कवर कर चुके हैं, टेक्निकल सीख रहे हैं और आगे ऑप्शंस और स्ट्रेटजीज भी सीखेंगे और इन्वेस्टिंग भी सीखेंगे। सो आप सीखते रहना चाहते हैं, स्टॉक मार्केट में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। शुरुआत करिए, अभी बिल्कुल बिगनर हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप पहली वीडियो से देखना शुरू कीजिए ताकि आपको बेसिक्स समझ में आए और आपका बेस फॉर्मेशन स्ट्रॉन्ग हो सके। जो लोग ट्रेड कर रहे हैं, nifty में ट्रेड करते हैं, मैं रोज़ डेली सुबह नौ बजे nifty के एनालिसिस करता हूं लाइव आकर, जहां पर nifty जब प्री ओपन होता है नौ बजकर सात मिनट पे, जब प्राइस डिस्कवर होता है, तब मैं आपके साथ स्ट्रेटजी प्लान करता हूं कि हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। सो आप मुझे वहां पर फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना है और ऑल पे क्लिक करना है ताकि मॉर्निंग में आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं लाइव आऊँ तो। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अपने पैटर्न को सीखते हैं और हम समझते हैं now psychology behind the pattern. Formation तो हमने समझ ली, अब समझते हैं साइकोलॉजी क्या है इसके पीछे, क्या चल रहा है बायर्स और सेलर्स के माइंड में। ठीक है, आइए। अब यहाँ से क्या हुआ कि एक स्टॉक में एक सेलिंग शुरू हुई है, सेलिंग शुरू हुई है। स्टॉक जब जब बढ़ता है सेलर्स आके उसे बेच देते हैं, जब जब स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश करता है सेलर्स सेल कर देते हैं। तो ऐसा चलता आ रहा है, काफ़ी टाइम से चल रहा है। स्टॉक कहीं पे टाइम बिताता है, फिर एक सेलिंग आ जाती है, फिर पैटर्न चालू हो जाता है, फिर पैटर्न चालू हो जाता है। ऐसे करते करते एक बेस पे आ गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मान लीजिए स्टॉक का प्राइस था हंड्रेड रुपीज़ और स्टॉक ऐसे करते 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 सिक्सटी रुपीज़ के आसपास पहुँच गया। अब सिक्स, अब ये जो हर स्टॉक होता है ना, हर स्टॉक की ना एक इंट्रिंसिक वैल्यू होती है, एक उसकी वैल्यू ऐसी होती है जो स्टॉक डिज़र्व करता है। और जो हम मार्केट में वैल्यू देखते हैं जनरली, वो वैल्यू उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा होती है। स्टॉक मार्केट आज की वैल्यू पर रन नहीं करता। स्टॉक का प्राइस का मतलब उसकी आज की वैल्यू नहीं है। स्टॉक मार्केट के पार्टिसिपेंट स्टॉक को उसके फ्यूचर पे वैल्यू देते हैं, उसके फ्यूचर पे दाव लगाते हैं कि फ्यूचर में ये बढ़ जाएगा। अगर स्टॉक सौ रुपये की वैल्यू डिजर्व करता है और कंपनी अच्छी है, नो डाउट कंपनी अच्छी है तो, तो वो दो सौ पे भी ट्रेड मिल करता मिल सकता है, पाँच सौ पे भी ट्रेड करता मिल सकता है, पाँच हज़ार पे भी ट्रेड करता मिल सकता है। इतनी इतनी वैल्यूएशन मिलती है stocks को। हर स्टॉक की साइकिल होती है, कभी आईटी को बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन मिलती है, कभी फाइनेंस को, कभी बैंक्स को, सबका टाइम आता है कि किसी की वैल्यूएशन बढ़ जाती है। लेकिन वो जो वैल्यूएशन बढ़ी हुई है वो समय के साथ घटनी भी है। एक कॉन्सेप्ट होता है मीन रिवर्जन, मैं कभी आपको सिखाऊंगा, मतलब चार्ट में दिखाता हूँ।
एक मीन है। कोई चीज़ अगर अपने मीन से बहुत दूर चली जाती है तो उसको मीन पे वापस आना होता है, और कोई बहुत नीचे आ जाती है तो उसको अपने मीन के पास वापस आना होता है। इसे मीन रिवर्जन कहते हैं। स्टॉक को वैसे तो ऐसे ऐसे धीरे धीरे ही बढ़ना है, लेकिन अगर स्टॉक ऐसे बढ़ जाता है और अपने मीन से दूर निकल जाता है तो उसे नीचे आना ही आना पड़ता है, और ज़्यादा गिर जाता है, अपने मीन से दूर निकल जाता है तो उसे मीन के पास आना ही आना होता है, तो उसे मीन रिवर्जन कहते हैं। दैट मीन्स अगर स्टॉक का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो चाहे कोई ग्लोबल न्यूज़ हो, चाहे चाहे कोई और रीज़न हो, स्टॉक ने अपने रियल वैल्यू पे एक ना एक दिन वापस आना होता है। लोग वेट करते हैं उसके वापस आने का, उसे कहते हैं हम वैल्यू इन्वेस्टिंग, जो वॉरेन बफे का स्टाइल है वैल्यू इन्वेस्टिंग करना। सो कभी इसके बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों समय निकाल के, अभी तो पैटर्न पे फोकस करते हैं। सो स्टॉक नीचे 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 गिर के आके अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू पे आ गया। अब ये इंट्रिंसिक वैल्यू मैं और आप नहीं जानते, हाँ, हम भी निकाल सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं कि अगर हम निकाल भी लें तो स्टॉक को वहाँ पे रोक लें। हमने निकाल लिया कि ये स्टॉक सौ रुपये से चला है, गिरते गिरते साठ पे आ गया। हाँ, साठ रुपये पर इसकी वैल्यू बनती है, साठ रुपये इसका राइट प्राइस है, यहाँ पे हमें ख़रीदना चाहिए। बट हम खरीदने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा ना हमारे, खरीदने से तो उसके फ़र्क पड़ेगा जिसके पास हज़ार करोड़ है, दो हज़ार करोड़ है, या कई सारी बड़ी बड़ी कंपनियाँ जब इकट्ठी होकर खरीदेंगी तो उससे फ़र्क आएगा, हमारे खरीदने से ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा। तो इसलिए हमारा मैटर नहीं करता। जब बड़ी कंपनीज, बड़े म्यूचुअल फंड और बड़े हेज फंड्स को इंट्रिंसिक वैल्यू दिखती है और वो ख़रीदना शुरू करते हैं तो प्राइस ऐसे ऊपर जाता है। ठीक है, ऐसा पहले भी हुआ था स्टॉक के अंदर, स्टॉक गिर रहा था तो थोड़ा उछल रहा था, हर स्टॉक सीधा नीचे नहीं गिरता एक लाइन में, स्टॉक गिरता ऐसे ही है, ऐसे ही है। हर बार ना हम जैसे रिटेल या छोटे मोटे इन्वेस्टर्स बाय कर रहे थे या बड़े इन्वेस्टर्स भी कर रहे होंगे, बट बट वो इतने कॉन्फिडेंट नहीं थे कि वो दोबारा बाय करें जब वो वापस इस प्राइस पे आए, वापस यहाँ पे आए, वापस यहाँ पे आए, वापस यहाँ पे आए। दोबारा बताता हूँ, मैं कहता हूँ दोस्तों, मैं दोबारा दोबारा बताऊँगा। ऐसे आया, ऐसे गया, यहाँ पे बाय किया इन्वेस्टर्स ने, जब दोबारा वापस आया बाय नहीं किया, रुक गया वो, नीचे आया, फिर यहाँ पे बाय किया, फिर नीचे आया, दोबारा बाय नहीं किया, रुक गए। तो ऐसे करके ऐसे करके जा रहा है। लेकिन यहाँ से जब ऊपर निकला और इस लेवल पे दोबारा आया तो इन्वेस्टर्स दोबारा बाय करना शुरू कर दिया, तो तब ये निकल गया ऊपर। मैं यहाँ समझाता हूँ आपको, सौ रुपये से स्टॉक चला, साठ रुपये पे आया, यहाँ पे बीच में बाइंग हो रही थी, धीरे धीरे कोई कोई उछाल आ रहे होंगे, बट उछाल सस्टेन नहीं कर रहे थे, बार बार स्टॉक नीचे ही आता जा रहा था। साठ रुपये पहुँच गया, साठ रुपये पे दोबारा एक उछाल आया, जैसे कि नॉर्मली पहले भी आया होगा, बट यहाँ पर जो उछाल आया होगा ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगा। वहाँ पर ना आपको बुलिशनेस दिखी होगी। और बुलिशनेस कैसे देखी जाती है मैं आपको जब चार्ट दिखाऊंगा तो समझाऊंगा।
आपको बुलिशनेस दिखी होगी, बैंक दिखी होगी, और हो सकता है कोई न्यूज़ भी हो तो उसकी वजह से स्टॉक बाउंस किया हो, या हो सकता है कि उस कंपनी में उसकी अर्निंग्स, उसके रिजल्ट्स आए हो, अर्निंग्स आई हो, क्वार्टरली अर्निंग्स, ईयरली अर्निंग्स होती है कि कंपनी ने कितना कमाया, कितना प्रॉफिट या नुकसान किया है, और वो अच्छे आए हो, उसकी वजह से बाउंस बैक किया हो, तो बाउंस बैक किया, ठीक है। तो ये तो पहले भी होता आ रहा है, ये तो पहले भी होता आ रहा है, इसमें नया कुछ नहीं है। हमारे लिए पैटर्न अभी अधूरा है, लेकिन जब ये ये बाउंस हुआ और जब नीचे आया तो इस बार तोड़ के नीचे नहीं गया जैसे हर बार जा रहा था, इस बार नीचे नहीं गया, इस बार स्टॉक ने यहाँ पे पॉज ले लिया और इसी बॉटम पे दोबारा सपोर्ट लेकर ऊपर निकल गया। मतलब जिन बायर ने साठ रुपये पे बाय किया था वो लोग और अपने ऑर्डर्स लगा के बैठे हुए हैं कि साठ रुपये पे दोबारा एक बार आ जाए, हम दोबारा बाय करेंगे, और दोबारा बाय करना शुरू किया और अब अब की बार बाय करते चले गए। और साठ रुपये से मान लीजिए ये अस्सी रुपये है, तो अस्सी रुपये पे जब पहुंचा, थोड़ा सा यहाँ पे जो रेजिस्टेंस ली होगी हल्की सी, लेकिन इस बार वो रुके नहीं और अस्सी रुपये पे भी बाय करी और बाय करते चले गए। और यहाँ पे तो सारे लोग फिर बाय करने लग गए और ऐसे करके स्टॉक ऊपर निकल गया। तो इस वजह से हमारा ये डबल बॉटम पूरा हुआ, क्योंकि इसने दो बॉटम बनाई। कई बार ऐसा होता है दोस्तों, देखो ट्रिपल बॉटम में वीडियो अलग से बनाऊंगा नहीं, इसी वीडियो में मैं टाइम ले रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ। कई बार पहली बार में नहीं निकलता स्टॉक, दूसरी बार में नहीं निकलता, नीचे आता है और एक बार और सपोर्ट लेता है। मतलब हंड्रेड में लिया, हंड्रेड में सेलिंग चल रही थी, आपको बताया था मैंने, सिक्सटी में बाय किया, एटी तक गया, सिक्सटी में बाय किया, एटी तक गया। अब इस बार एटी पे बाइंग नहीं हुई, वापस लोग फिर वेट किया, इन्वेस्टर ने फिर सिक्सटी पे आएगा, फिर सिक्सटी पे बाय किया, और इस बार एटी को निकाला तो ये हो जाएगा ट्रिपल बॉटम, ठीक है। चार बार बॉटम नहीं माना जाता है, जब जब कोई सपोर्ट जब कोई सपोर्ट तीन बार टेस्ट हो जाता है ना, एक दो तीन, चौथी बार उसकी प्रोबेबिलिटी बन जाती है एटी टू नाइन्टी परसेंट की वो ब्रेक कर देगा, क्योंकि ये सपोर्ट अब वीक हो गया है। यहाँ बायर्स का पैसा ख़त्म हो चुका होगा बाय करते करते, बायर्स एग्जॉस्टेड हो जाएंगे, उन्हें नुकसान दिखेगा तो वो निकलना शुरू कर देंगे और स्टॉक और नीचे जा सकता है। तो आप आप ये मत कहना ठीक है यार डबल बॉटम, ट्रिपल बॉटम और चार बॉटम भी ढूंढते हैं, चार बॉटम मतलब और स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आएगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। डबल बॉटम ट्रिपल बॉटम होता है। अच्छा सिंगल बॉटम क्यों नहीं होता? ऐसे करके सिंगल बॉटम इसलिए नहीं होता कि ये कंफर्मेशन नहीं है। एक बार तो हर बार ही उछल रहा है, नीचे जाके हर बार ही उछल, और वापस आके तोड़ दे रहा है, फिर उछल रहा है, फिर तोड़ दे रहा है नीचे आके प्राइस। तो इसलिए हमें ये डबल बॉटम एक कंफर्मेशन होती है कि एक बार तो बाइंग आई साठ रुपये पे, तो दोबारा वापस आया तो लोग रेडी बैठे हैं साठ रुपये में लेने में, मतलब बायर्स साठ रुपये पे स्टॉक को ख़रीदने को तैयार बैठे हैं। हम खरीद सकते, हम अब इसमें एंट्री कर सकते हैं, हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। हम अपना स्टॉप लॉस साठ रुपये से थोड़ा सा नीचे लगा देंगे, fifty eight, fifty nine, fifty six, fifty seven, depend करता है कितना रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो मिल रहा है, कहाँ एंट्री मिल रही है, उस हिसाब से हम एंट्री कर जाएंगे और हम इस ट्रेंड को एंजॉय कर सकते हैं। इतना ही है इस पैटर्न के बारे में, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। आइए मैं आपको इसकी एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट सिखाता हूँ। I hope दोस्तों आप साइकोलॉजी समझ गए होंगे। साइकोलॉजी समझना बहुत ज़रूरी है, बायर सेलर्स के माइंड में क्या चल रहा है, क्योंकि बाजार जो है वो बनता है बायर्स और सेलर्स से मिलकर ही। बायर्स और सेलर्स की साइकोलॉजी से ही, जिन्हें हम बुल्स एंड बेयर्स भी कहते हैं, पूरा बाजार चलता है, वहीं से सारी मूवमेंट आती है। जब तक आप बायर्स एंड सेलर्स की साइकोलॉजी नहीं समझ सकते सही से, आप एक, एक ये कहूँ कि प्रो लेवल ट्रेडर नहीं बन सकते। ठीक है, और भी आसान तरीके हैं trading करने के, लेकिन जिस दिन आप बायर्स एंड सेलर्स की साइकोलॉजी पढ़ना शुरू कर देंगे, पैटर्न की साइकोलॉजी पढ़ना शुरू कर देंगे, वहाँ पर आप एक प्रोफेशनल, एक प्रो लेवल ट्रेडर बन जाएंगे। तब trading आपके लिए डिफ़िकल्ट नहीं रह जाएगी, आपके लिए सिंपल बन जाएगी। इजी तब भी नहीं बनेगी, trading is never easy because money involve है, इमोशंस इन्वॉल्व है, बट सिंपल हो जाएगी। आपको ज़्यादा मत्थाबाजी नहीं करनी होगी, आपको जहाँ पे एंट्री लेनी है वहीं पे एंट्री लोगे आप, बिना मतलब में यहाँ वहाँ खरीदते बेचते नहीं दौड़ोगे। और उसके लिए आपको समझनी पड़ती है साइकोलॉजी। इसलिए हर पैटर्न, जो भी पैटर्न मैं सिखाता हूँ, मैं उस पैटर्न के पीछे की साइकोलॉजी जरूर एक्सप्लेन करता हूँ आपको। अब आगे चलते हैं, अब डिस्कस करते हैं कि एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस हम कहाँ पे ले सकते हैं। ट्रेडिशनल तरीका क्या है एंट्री का? ये आपका डब्ल्यू पैटर्न बना, जब ये रेजिस्टेंस को क्रॉस किया तो आप एंट्री कर सकते हैं। पहली एंट्री, मैं आपको हमेशा मल्टीपल एंट्री सिखाता हूँ दोस्तों, ठीक है। पहली एंट्री सिंपल है, जैसे ही मैं यहाँ पे कैंडल ने क्रॉस कर रही है, आपने एंट्री कर ली, but that is not a smart entry, I never advise this entry, ठीक है। दूसरा तरीका, एंट्री करके कैंडल क्लोज हो गई, it's a good entry. Close होने का मतलब होता है कि ये पैटर्न, ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो चुकी है, अब प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि स्टॉक यहाँ से ऊपर निकल जाएगा, बहुत अच्छी बात है। तीसरा तरीका, कैंडल क्लोज हुई और कैंडल के ऊपर निकल रहा है प्राइस, तब एंट्री करी, that is again a very smart move. और फोर्थ तरीका, यहाँ से पार किया, नीचे सपोर्ट लिया और फिर जब निकल रहा है फिर एंट्री, ठीक है। एक एक एंट्री डिटेल में डिस्कस करते हैं। First entry while breaking the resistance. दोस्तों वीडियो से सीखने को मिल रहा है, अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो अभी के अभी। मैं आपको बहुत मेहनत से एक एक चीज़ एक्सप्लेन करके सिखाता हूँ, तो आप लोग लाइक करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि मैं मेहनत कर रहा हूँ और आप लोग उसके लिए मुझे लाइक they रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों प्लीज़ लाइक कीजिए, वीडियो को फटाफट अभी लाइक कर दीजिए। आपको बाद में लगेगा नहीं यार बेकार टाइम फोड़ दिया हमने, तो अनलाइक कर दीजिएगा यार <laughs> अभी तो लाइक कीजिए। ओके, सो पहली एंट्री, जैसे ही ये क्रॉस की रेजिस्टेंस, मान लीजिए ये एटी रुपीज़ है तो प्राइस 80.05, 80.5, कुछ भी 80 को जैसे ही क्रॉस किया तो वैसे ही आपने एंट्री ले ली, तो ये हो गई आपकी पहली एंट्री। लेकिन इस एंट्री को मैं एडवाइस नहीं करता हूँ। क्यों एडवाइस नहीं करता हूँ? क्योंकि ये एंट्री दिक्कत दे जाती है। प्राइस क्या करता है बाजार के अंदर, स्टॉक ऐसे क्रॉस करेगा, वापस आएगा और नीचे क्लोज कर देगा, और आप यहाँ पे एंट्री करके ट्रैप हो जाओगे। हल्का सा नीचे जाने लगेगा, आपको स्टॉप लॉस लेके निकलना पड़ेगा और आप फंस जाओगे। तो ये एंट्री इसलिए मैं एडवाइस नहीं करता, बाकी मैंने बता दिया आपको क्योंकि बाजार में एंट्री ली जाती है इस तरह से, इसलिए मेरे बताना मेरा फ़र्ज़ है और आपको उसके जो कौन सा है उससे आगाह करना ही मेरा फ़र्ज़ है। एक फ़ायदा ज़रूर है कि आपको प्राइस अच्छा मिल जाता है, बिल्कुल 80 के आसपास का प्राइस मिलेगा आपको। जो लोग बाद में एंट्री करेंगे उनको प्राइस महंगा मिलेगा, बट जो भी हो है तो रिस्की एंट्री है। अब ये उनका काम है जिन्हें सालों हो गए हैं और जो पकड़ लेते हैं कि अब मुझे घुस जाना चाहिए, अब ये रियली में ब्रेकआउट हो रहा है या किसी का इंटरनल न्यूज़ हो या जो भी रीज़न हो, बट एज अ बिगनर आपको कुछ 2 3 4 साल ही हुए हैं अभी, तो मैं एडवाइस नहीं करता इस तरह की entry. Second entry after candle close, मतलब यहाँ से ब्रेक हुआ और कैंडल क्लोज हो गई इस रेजिस्टेंस के ऊपर, 80 रुपीज़ के ऊपर, 80.5 पे हुई, 81 पे हुई, 80.7 पे हुई, 80.8 पे हुई। समझ गए दोस्तों? बहुत बड़ी कैंडल बन गई तो, तो कोई फ़ायदा ही नहीं है ना, फिर तो निकल गया मुंह हाथ से। लेकिन क्लोज होगी पास में कहीं पे तो आपने एंट्री कर ली। It's a good entry क्योंकि यहाँ पे एक कंफर्मेशन है कि ब्रेकआउट हो गया है, कैंडल ने ऊपर जाकर रेजिस्टेंस को तोड़ दिया है। So it's a very good entry. इसके प्रोज ये है कि आपको एक कंफर्मेशन मिल गया, एंट्री हो गई। बस थोड़ा सा प्राइस महंगा मिलता है क्योंकि एटी रुपीज़ से eighty one, eighty two, eighty three कहीं पे भी जाके क्लो, कैंडल क्लोज हो सकती है। और जनरली जब रेजिस्टेंस ब्रेक होती है तो मूव बड़े होते हैं। सो, आपको बड़ी कैंडल भी मिल सकती है। बहुत ज़्यादा बड़ी कैंडल मिले तो मत घुसिएगा कि 80 से सीधा 90 हो गया और आप तब एंट्री कर रहे हैं 90 पे, क्योंकि बड़ी कैंडल के बाद एक बार सेलिंग आ जाती है, प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। जिन लोगों ने नीचे से बाय करा होगा वो लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, आपको एंट्री बेटर मिल जाएगी। तो वो तरीका अपनाइएगा आप। तीसरी entry while crossing the closed candle, मतलब ये कैंडल जो क्लोज हुई है, जब इसका हाई क्रॉस हो रहा है तो आप एंट्री करो। It's again a very very good intelligent entry, because कि प्राइस एक बार तो कंफर्मेशन दे दिया मैंने, ब्रेकआउट कर दिया है, उसके उस, उस प्राइस को जहाँ पे ब्रेकआउट किया उससे भी ऊपर निकल रहा है, तो मतलब यहाँ पे बहुत बुलिशनेस है, तो बहुत अच्छी एंट्री है। इसका प्रोस तो बता दिया मैंने आपको कि बहुत अच्छी कंफर्मेशन है, प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बन जाती है आपको ट्रेड में प्रॉफिट मिले। बट कौन ये है कि कई बार कैंडल क्लोज हुई, अगले दिन गैप अप हो जाता है और सीधा प्राइस ऊपर निकल जाता है, आपको एंट्री मिलती ही नहीं है। तो यहाँ पे आपसे ये ट्रेड मिस हो सकती है। Final entry fourth after retest, candle close हुई, थोड़ा ऊपर भी जा सकता है, नीचे आया, फिर ये सिक्सटी सॉरी एटी है ना, हाँ एटी रुपीज़ के पास आया, एटी रुपीज़ के पास आया और फिर एटी रुपीज़ पे सपोर्ट लेके वापस निकल रहा है, तो यहाँ पर एंट्री। अब ये एंट्री बहुत ही बढ़िया एंट्री है, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत हाई हो जाती है, eighty five percent, eighty, eighty five percent success ratio हो जाता है कि अब आपका पैटर्न चल जाएगा। बट ये एंट्री का कौन ये है कि ये एंट्री आपसे छूट जाएगी काफ़ी बार, क्योंकि जब ये ब्रेकआउट होता है तो मूवमेंट बड़ी फास्ट होती है कि वह प्राइस वापस आता ही नहीं है, इतनी अच्छी बाइंग आ जाती है कि प्राइस निकल जाता है। हो सकता है कुछ हफ्ते दस दिन बाद घूम के आपको एक एंट्री दे दे, देगा ही देगा, वैसे तो ऐसा कुछ नहीं होता, फोमो जैसी कोई चीज़ नहीं होती, प्राइस नीचे आ, प्रॉफिट तो कहीं ना कहीं तो बुक होना ही है, तो आपको दोबारा एंट्री मिल जाती है। बट ये प्राइस आपके हाथ से निकल जाता है एटी रुपीज़ वाला, आपको कहीं और एंट्री ढूंढनी पड़ती है। हो सकता है बाद में वापस आ जाए, उसके लिए आपको बहुत सारा पेशेंस चाहिए, स्टॉक पे हर टाइम नज़र रखनी है कब वापस आ रहा है वो, और वापस आके ये भी देखना है कि वापस किस लिए आ रहा है, वापस आके कहीं नीचे ना गिर जाए, वापस आके ऊपर भी निकल रहा होना चाहिए। सो सबसे बढ़िया तो यही है कि ये क्रॉस किया, एक बार नीचे आया, फिर ऊपर निकला है, फिर आपने एंट्री करी है, तो ये बढ़िया अच्छी, अच्छी एंट्री है, प्रोबेबिलिटी बहुत अच्छी है इसकी। बस ये है कि आपसे ये मिस हो जाती है कई बार।
स्टॉप लॉस क्या होता है? स्टॉप लॉस सिंपल है दोस्तों, जब प्राइस यहाँ से चलता चलता आ रहा है कैंडल बनाता हुआ, यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस लिया और पार किया, मतलब जो भी लास्ट स्विंग बनाया, ये प्राइस ऐसे जाके तो तोड़ेगा नहीं। आप सब स्टॉक मार्केट में ट्रेड करते हैं, प्राइस ऐसे जाएगा, ऐसे जा रहा होगा, ऐसे ऐसे टाइम बिताएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, इसके पास में जो भी स्विंग बनाएगा लास्ट, उसके नीचे का stop loss, but it it must be your R R, risk and reward ratio, money management के अंदर होना चाहिए। मनी मैनेजमेंट क्या होता है दोस्तों, मैं आगे साइकोलॉजी पढ़ाऊंगा तो उसमें चैप्टर है मनी मैनेजमेंट का, रिस्क मैनेजमेंट का, वो सब मैं पढ़ाऊंगा आपको। अब ये समझ लीजिए, अगर आपका रिस्क एक हज़ार रुपया है, मैं आप कहते हैं कि मैं एक हज़ार से ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकता, तो अगर आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे सौ रुपये का आ रहा है, मान लीजिए सौ रुपये का आ रहा है, तो आप सिर्फ दस स्टॉक खरीदिए, क्योंकि दस स्टॉक खरीदेंगे, अगर आपको नुकसान हुआ सौ रुपये का तो आपका मैक्सिमम नुकसान हज़ार रुपये ही होगा। अगर आपका स्टॉप लॉस आपका स्टॉप लॉस पचास रुपये पे आ रहा है और आपका मैक्सिमम रिस्क एपेटाइट हज़ार रुपये ही है, तो आप बीस स्टॉक खरीद लीजिए। मतलब अपनी पोजीशन साइज को आप ऐसे मैनेज करिए कि अगर आपका स्टॉप लॉस हिट होता है तो आपका नुकसान जो आपने डिफाइन कर रखा है हज़ार रुपये, उससे ज़्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए। लालच में आके ज़्यादा स्टॉक मत खरीद लेना कि ज़्यादा खरीद लूँगा तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ऐसा नहीं होता है। कभी भी ये देखकर एंट्री नहीं करी जाती है कि मुझे कितना प्रॉफिट होगा, एंट्री ये देखकर की जाती है कि मुझे कितना लॉस हो सकता है। स्टॉक मार्केट में लॉस को ज़्यादा आगे रखा जाता है, लॉस को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है प्रॉफिट से, क्योंकि लॉस ही हमारे हाथ में होता है। लॉस को हम कंट्रोल कर सकते हैं, प्रॉफिट को हम कंट्रोल नहीं कर सकते। प्रॉफिट मार्केट के हाथ में होता है कि हमें कितना प्रॉफिट दे, लॉस हमारे हाथ में होता है कि हम कितना लॉस लें। लोग समझ लोग सोचते हैं कि नहीं यार लॉस स्टॉक मार्केट लॉस करती है, स्टॉक मार्केट हमसे पैसा ले जाती है, स्टॉक मार्केट हमसे पैसा छीन लेती है। ऐसा कुछ नहीं होता। स्टॉक मार्केट किसी से पैसा नहीं छीनती, किसी की जेब से पैसा नहीं लेती। आपके पास हमेशा एक तरीका होता है कि आप अपने लॉस को डिफाइन कर सकें, आप खुद अपनी जेब में हाथ डालकर पैसा निकालकर स्टॉक मार्केट को देते हो। और आपको ये सब चीज़ें नहीं पता है और ये सब चीज़ें आप सीखना चाहते हो, ये साइकोलॉजी सीखना चाहते हो, तो मेरी दो वीडियोस है जिसमें मैंने नेचर ऑफ मार्केट और लॉ ऑफ मार्केट करके बना रखी है। मैं आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा। बहुत अच्छी वीडियो, लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि मार्केट कैसे फंक्शन करती है, मार्केट कैसे चलती है, कैसी साइकोलॉजी होती है, क्या रूल्स है जो मार्केट में हमें फॉलो करना चाहिए, कैसे हम प्रॉफिटेबल और एक सस्टेनेबल इनकम जनरेट कर सकते हैं स्टॉक मार्केट से, स्टॉक मार्केट के रूल्स एंड गाइडलाइंस को फॉलो कर कर। ठीक है, स्टॉप लॉस हो गया हमारा। स्टॉप लॉस अगेन बड़े इन्वेस्टर जो होते हैं वो स्टॉप लॉस यहाँ रखते हैं, लेकिन हम नहीं रख सकते। हमारा स्टॉप लॉस इतना बड़ा हम नहीं रख सकते दोस्तों, प्रैक्टिकल बात है ये। आ, ऑप्शंस फ्यूचर्स में ट्रेड करते तो बिल्कुल नहीं रख सकते। एक बार वो कैश में बंदे रख सकते हैं जो अपनी बहुत ही अच्छी मनी मनी मैनेजमेंट करते हैं, वो यहाँ पे स्टॉप लॉस रख सकते हैं। बट मैं जो स्टॉप लॉस रखता हूँ वो यहाँ पे जो भी लास्ट स्विंग बनेगा उसके थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस। और टारगेट क्या होता है? टारगेट दोस्तों इसमें होता है ये जो डिस्टेंस है सेम डिस्टेंस ऊपर या फिर इसका भी डबल। दो तरह के टारगेट होते हैं। मैंने बताया था आपको ये सौ से चला था, यहाँ पे साठ पे आया, यहाँ तक अस्सी रुपये पहुँचा, आप यहाँ पे यहाँ पे तोड़ा तो पहला टारगेट आपका हंड्रेड होगा, दूसरा टारगेट आपका हंड्रेड एंड ट्वेंटी होगा, मतलब बीस रुपये फिर चालीस रुपये। आप हंड्रेड पे देखिए क्या कर रहा है यहाँ पे, कि हंड्रेड पे जाके गिरने लग रहा है तो अपना जो भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लेके निकल जाइए। चाहे आपको हंड्रेड पे निकलना है तो आप हंड्रेड पे निकल जाइए, मतलब आपको ट्वेंटी रुपीज़ का प्रॉफिट अच्छा लग रहा है तो आप यहीं पे निकल जाइए। दोबारा अपॉर्चुनिटी दिखी है, दोबारा ब्रेक हो रहा हो दोबारा एंट्री कर लीजिएगा। नए हैं तो अपना प्रॉफिट लेकर निकल जाइए यहाँ से। अगर पुराने हैं, ट्रेलिंग जानते हैं स्टॉप लॉस ट्रेल करना, तो आप यहाँ पे ट्रेल करना शुरू कर दीजिए स्टॉप लॉस। और अगर ये ब्रेक होता है तो आपको फिर 120 तक का टारगेट मिल सकता है, डबल टारगेट मिल सकता है। अगेन पहला टारगेट, फर्स्ट टारगेट, ये जो डिस्टेंस है बीस रुपये मैं बता रहा हूँ, हमने एक हाइपोथेटिकल फिगर लिया है यहाँ पर बीस रुपये, तो पहला टारगेट सेम डिस्टेंस और दूसरा टारगेट उसका डबल, ये टारगेट होता है। सो, दोस्तों ये जो मैंने आपको समझाया स्टॉप लॉस, टारगेट, एंट्री, ये सब चीज़ें हैं बुकिश किताबी वर्क करती हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वर्क नहीं करती है, लेकिन ये वो चीज़ है जो सब करते हैं, ये वो चीज़ है जो सबको पता है, ये वो चीज़ है जो सबने सीख रखी है। सो, मैं यहाँ पे अलग क्या सिखाऊंगा आपको और मैं अलग क्या कर रहा हूँ स्टॉक मार्केट में कम रिस्क लेकर ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए, वो मैं आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। अपनी पर्सनल स्ट्रेटजी जो मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ वो सिखाने वाला हूँ। मैं हमेशा की तरह आदत है मेरी थोड़ा सा रिस्की खेलने की, बट रिस्की इसका मतलब ये नहीं है कि आ, मैं रिस्क लेता हूँ अपने कैपिटल के ऊपर। मैं रिस्क उतना ही लेता हूँ, मैं रिस्क डिफाइंड है, बट मैं एंट्री थोड़ी रिस्की ले लेता हूँ क्योंकि मुझे चाहिए छोटा रिस्क लेकर बड़ा प्रॉफिट कमाना, यही मेरा टारगेट रहता है। तो प्राइस यहाँ से नीचे आया, यहाँ पे बाउंस किया, कोई बड़ी बात नहीं है, पहले भी ऐसे बाउंस करा होगा, पहले भी बाउंस करके तोड़ दिया होगा, पहले ही बाउंस करके तोड़ दिया होगा। अब मेरी नज़र है स्टॉक में कि वापस आके यहाँ क्या करेगा। यहाँ पे वापस आया और यहाँ पर फिर कोई एक बुलिश कैंडल बनाई। बुलिश कैंडल क्या होती है? बुलिश कैंडल स्टिक्स दोस्तों, मैं कैंडल स्टिक के सारी कैंडल स्टिक पैटर्न्स मैं आपको सिखाने वाला हूँ। मेरे ख्याल से ये जो बड़े बड़े पैटर्न्स हैं, ये एक हफ्ता और एक दो पैटर्न मेरे ख्याल से और रह गए होंगे, वो और सिखाऊंगा। उसके बाद हम कैंडल के पैटर्न्स पढ़ेंगे, कैंडल स्टिक पैटर्न्स पढ़ेंगे, वो बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं और इंट्राडे में तो बहुत काम आते हैं, और ऐसी जगहों पे भी एंट्री लेने में काम आते हैं जहाँ पे आपको कुछ out of the box entry लेनी है, नॉर्मल एंट्री नहीं लेनी है। तो प्राइस अगेन यहाँ पे आया, यहाँ पे मैं वेट करूँगा कि यहाँ पर कोई बुलिश कैंडल स्टिक बनाए, जैसे कोई हैमर बनाए, एक बुलिश कैंडल स्टिक होती है, बुलिश एनगल्फिंग करके दिखाए, या फिर यहाँ पर एक छोटा सा डब्ल्यू पैटर्न बनाए। ये मैं आपको आगे चार्ट में मैंने निकाल रखा आपके लिए एग्जाम्पल, कुछ बनाए, छोटा डब्ल्यू पैटर्न बनाए, तो मैं यहीं पे एंट्री कर लूँगा और उसके नीचे उस पैटर्न, उस कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस रख दूंगा और टारगेट मैं वही रखूँगा जो सारे रखते हैं। पहला टारगेट तो यहाँ पे होगा कि यहाँ से ट्रिपल बॉटम बनाने ना आ जाए। दूसरा टारगेट मैंने जैसे बताया, ये जो डिस्टेंस है ये वाला डिस्टेंस रख दूंगा, और तीसरा टारगेट उससे बड़ा। तो मेरा स्टॉप लॉस बहुत छोटा होगा और टारगेट बहुत बड़ा होगा। मैं एक बार फिर एक्सप्लेन करता हूँ, आदत है दोस्तों, मजबूर हूँ आदत से बार बार एक्सप्लेन करने के। आप लोगों को बताया मैंने कि मुझे बार बार एक्सप्लेन करना इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि मैं जब सीख रहा था तो मुझे कोई ऐसे नहीं एक्सप्लेन करता था, मुझे बड़ी परेशानी होती थी सीखने में, इसलिए मैं करता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे जैसा कोई और अभिषेक सिक्का भी सामने बैठकर मेरी वीडियो देखकर सीख रहा है, तो मैं चाहता हूँ कि वो अच्छा सीखे, अच्छे से ट्रेड करे, अपने पैसे ना गंवाए। बड़ी महात्माओं वाली बातें हो गई। <laughs> चलिए ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। ये गिरता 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 आ रहा है, यहाँ पे सपोर्ट लिया और मुझे दिखा कि यहाँ पे कुछ बुलिश मूवमेंट हो रही है, यहाँ पे कुछ बाइंग चल रही है। दोस्तों देखना पड़ता है स्टॉक को, समझना पड़ता है, भाग दौड़ भाग के ट्रेड नहीं ली जाती, शांति से पेशेंस से देखना पड़ता है क्या हो रहा है, कि ये ये बुल्स ऑन बेयर्स कर क्या रहे हैं, बायर्स एंड सेलर्स कहाँ लड़ रहे हैं, कहाँ क्या कर रहे हैं। स्टॉक उछला, वापस आया, मेरी नज़र यहाँ पे है, मैंने यहाँ पे अलर्ट लगा रखा है, दोबारा यहाँ पे आएगा तो मुझे कुछ करना है। तो ये ऊपर गया और जब दोबारा इस लेवल पे आया तो इस लेवल पे मैंने अलर्ट लगा रखा था, मुझे अलर्ट ट्रिगर हो गया। अब मैं देख रहा हूँ यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पर कोई बुलिश पैटर्न बन रहा है, जैसे हैमर जैसी कैंडल होती है, बुलिश कैंडल होती है, या फिर कोई ऐसे करके ऐसे पैटर्न बन रहा है, बुलिश पैटर्न बन रहा है, जैसे हायर हाई कहते हैं हम, या फिर कोई डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, या फिर ट्रिपल बॉटम बन रहा है।
या फिर बुलिश एनगल्फिंग बन रही है। पढ़ाऊँगा दोस्तों, मैं पढ़ाने इस वीडियो में पढ़ाने लगूँगा बुलिश एनगल्फिंग क्या होती है और ये सब क्या होता है, तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आप कंफ्यूज भी होगे। पढ़ा दूंगा मैं आपको, टेंशन मत लो। अभी भी गूगल पर सर्च कर लोगे इन वर्ड्स को तो आपके पता चल जाएगा, बाकी मैं पढ़ा दूंगा आपको आगे जाके। तो ऐसी बुलिश एंगल्फिंग बन जाए तो मैं यहीं पे एंट्री कर लूँगा और जो भी ये पैटर्न बनाया है, जिस भी कैंडल या पैटर्न को देख के मैंने ट्रेड ली है, उसके जस्ट नीचे मैं स्टॉप लॉस लगा दूंगा और टारगेट में वही रखूँगा जो आप सब लोग रखते हैं। बट मैं इसको वेट होने, इसको ब्रेक होने का वेट जरूर करूँगा। अगर मुझे दिखेगा कि यहाँ पे ब्रेक नहीं हो रहा है, यहाँ पे ज़्यादा ही सेलिंग सी दिख रही है, तो शायद मैं यहाँ से छोटा प्रॉफिट लेकर निकल भी जाऊँ और फिर मैं इसको ब्रेक होने की वेट करूँगा। अब मेरे पास क्या होगा दोस्तों, सो, सोचिए मैंने यहीं ट्रेड ले ली थी, ये ऊपर गया, ब्रेक नहीं किया, नीचे आ गया, मैं निकल गया छोटा प्रॉफिट लेकर, ठीक है। लेकिन ये तो फिर निकल गया और इसको ब्रेक कर रहा है। मैं यहाँ पे एंट्री कर लूँगा ना दोबारा और, और लोगों की तरह, मेरा पास प्रॉफिट है ना, उस प्रॉफिट का स्टॉप लॉस लगा दूंगा, प्रॉफिट पे रिस्क लूँगा मैं, अपने पैसे पे रिस्क नहीं लूँगा, प्रॉफिट पे रिस्क लूँगा। वापस आ गया, ज़्यादा से ज़्यादा मेरा प्रॉफिट जाएगा, मुझे सेल करने का मौका मिलेगा, मुझे भी दिख जाएगा यार सेलिंग आ रही है, बाइंग नहीं आ रही है, शॉर्ट कर दूंगा मैं। और अगर ऊपर निकल गया तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा प्रॉफिट यहाँ कमाया, थोड़ा प्रॉफिट यहाँ कमाएंगे, प्रॉफिट ही प्रॉफिट। <laughs> कितना ईजी और अच्छा लगता है सुनने में, ट्रेड करने में थोड़ा मुश्किल होता है। साइकोलॉजी के इशू आता है, हर इंसान का आता है, मेरे साथ भी शुरुआत में बहुत रहा था, आज भी आ जाता है, ऐसा नहीं है। अगर मैं ज़्यादा बड़ा पोजीशन साइज़ ले लेता हूँ, अपनी जो कैपेसिटी है उससे ज़्यादा बड़ी ट्रेड ले लेता हूँ, तो मुझे भी साइकोलॉजिकल इशू आ जाता है। मैं ट्राई करता हूँ कंट्रोल करने की, बट दोस्तों मैं भी इंसान हूँ, हर बार तो सक्सेसफुल नहीं हो पाता, बट ट्राई करता हूँ कि मैं अपनी रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करूँ, अपनी पोजीशन साइज़ को फॉलो करूँ, अपने मनी मैनेजमेंट को फॉलो करूँ और उनके अगेंस्ट जाकर कभी भी कोई भी ट्रेड ना लूँ। आपको भी यही ट्राई करना चाहिए। सब सिखाऊंगा मैं आपको, मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट सब सीखने को मिलेगा इसी चैनल में, फ्री ऑफ कॉस्ट, कहीं और जाने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। दोस्तों मैंने आपको बुकिश मेथड्स भी सिखा दिया कि बुकिश मेथड क्या होता है, एंट्री, एग्जिट और स्टॉप लॉस, टारगेट वगैरह का, और मैंने आपको अपना पर्सनल मेथड भी बता दिया यहाँ पर। आपकी इच्छा है आप कौन सा फॉलो करो। कहीं भी, भी आपको ये पैटर्न दिख रहा है, आप मेरा मेथड फॉलो करना चाहते हैं, आपको कुछ चार्ट पे दिख रहा है, मुझे कमेंट कीजिए, ईमेल कीजिए, there is no problem at all. मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगा, आपसे टच में आऊँगा और आपको गाइड करूँगा आप कैसे उसमें ट्रेड कर सकते हैं। Everything will be free of cost. कहीं आपको कोई गलत बंदा टकर जाए मेरे नाम से और पैसे मांगे उन चीज़ के, तो कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। मैं कभी किसी चीज़ के पैसे नहीं मांगूंगा। अरे आप मुझे ये पैटर्न दिखाओगे ना, हो सकता है आपके साथ साथ मैं भी ट्रेड ले लूँ। मेरे मैंने उस चार्ट पर उस स्टॉक पर मैंने अपना रेडार में ना रखा हो, मुझे भी तो अच्छी एंट्री मिल सकती है। तो अगर अच्छा पैटर्न दिखने को मिल रहा है, जो पैटर्न मैंने सिखाए हैं, और आप मेरे से सलाह चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए। कुछ लोग करते हैं कमेंट पढ़िए, कुछ लोग सीखते हैं, करते हैं, पूछते हैं मेरे से, मैं उनकी हेल्प करता हूँ, हमेशा जवाब देता हूँ। कुछ लोग ईमेल भी करते हैं मुझे, मैं उनका ईमेल पे भी रिप्लाई करता हूँ। So I am you are always welcome to get in touch with me for any technical assistance in the stock market. Okay, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मैं आपको कुछ चार्ट के एग्जांपल दिखाता हूँ और फिर वीडियो को रैप अप करते हैं यहीं पर। हमेशा की तरह सबसे पहले मैं nifty में लेके जाता हूँ आप लोगों को। दोस्तों ये बहुत रीसेंट एग्जांपल है, अभी मेरे ख्याल से ये कब हुआ था, थर्सडे, वेडनेसडे, वेडनेसडे का एग्जांपल है, इंट्राडे के लिए दिखा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है ना। ये प्राइस गिरता हुआ आया, नीचे आया, वापस गिर गया, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, सपोर्ट लिया, ऊपर गया, दूसरा बॉटम बनाया, पहला बॉटम, दूसरा बॉटम। पाँच मिनट की कैंडल है दोस्तों ये, पाँच मिनट की, पाँच मिनट में भी एंट्री मिलती है। यहाँ पर एंट्री रिस्की एंट्री बनती, ठीक है, ले सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एंट्री ली, जब ये ऊपर गया हल्का सा ये हुआ, यहाँ पे नॉर्मल एंट्री बनती है। और देखिए टारगेट यहाँ से यहाँ तक का होता है ना, आपको उससे ज़्यादा टारगेट मिल गया। इंट्राडे दिखा दिया मैंने आपको। चलिए नेक्स्ट चार्ट देख लेते हैं। देखिए ये nifty है, अगेन nifty का दिखा रहा हूँ। अब मैं ये आपको डेली चार्ट दिखा रहा हूँ, पाँच मिनट की कैंडल नहीं है, ये एक ही कैंडल डेली की कैंडल है। जो भी एक ही कैंडल देख रहे हैं सब डेली की कैंडल है। यहाँ पे आपको देखिए ये एक डाउन ट्रेंड चलता आ रहा था बाजार के अंदर, बाजार नीचे गिरता हुआ आ रहा था, यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग। और यहाँ पे गिरते गिरते अब क्या हुआ, ये नीचे आया, पहला बॉटम ऊपर गया, दूसरा बॉटम कंप्लीट हुआ, ब्रेकआउट हुआ और बूम। यहाँ फ्लैग एंड पोल पैटर्न, दोस्तों अभी फ्लैग एंड पोल पैटर्न की वीडियो आपको फ्राइडे मिल गई होगी, ये मैंने दिखाया था आपको, फ्लैग एंड पोल पैटर्न बना और स्टॉक ऊपर निकल गया आपको बैक। यहाँ पे तो ये टारगेट तो यहीं पे कहीं पे, यहीं कहीं पे पूरा हो गया था, बहुत बड़ा टारगेट मिल गया इसके अंदर, nifty के अंदर, इंडेक्स के अंदर। देखिए दोस्तों, आई होप दोस्तों समझ रहे हैं आप लोग। किसी को ऐसा लग रहा हो मैं ये पैटर्न जल्दी जल्दी एग्जांपल्स दिखा देता हूँ तो मुझे कमेंट में बता देना, और सीख रहे हो तो दोस्तों कमेंट कर दिया करो यार, कमेंट में बता दिया करो, ऐसे कंजूसी क्यों करते हो लिखने में। कनेक्ट हो साथ में, साथ में trading करेंगे, साथ में सीखेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। मैं भी एक ट्रेडर हूँ, आप लोग भी देख रहे हैं मुझे तो आप ट्रेडर हैं या ट्रेडर बनना चाहते हैं, सो खुल के बात कीजिए करिए। मैं I am more than happy to connect with you and discuss with you anything about stock market technically.
ओके, मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, मैंने आपको याद हो ये एक्सिस बैंक का चार्ट है, मैंने आपको कहा था कि मैं बॉटम पे अपॉर्चुनिटी देखता हूँ, कैसी अपॉर्चुनिटी है। अच्छा, ये स्टॉक यहाँ गिरता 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 आया है, ठीक है, यहाँ पे पहली बॉटम बनाई, ऊपर गया, ये नेकलाइन है, रेजिस्टेंस है, नीचे आया, दूसरी बॉटम बनाई। अब मुझे दूसरी बॉटम में क्या मिला है, मैंने ये सर्कल क्यों बना रखा है इसके ऊपर, ये वाला रेड वाला, यहाँ पे मुझे एक छोटा सा डब्ल्यू पैटर्न मिल गया दोस्तों। अब मुझे यहाँ पे एंट्री नहीं करनी है, जैसे यहाँ पे एंट्री होती है ना नॉर्मली, मैंने आपको बताया था कि ये नेकलाइन ब्रेक होती है तो एंट्री होती है, मुझे यहीं पे एंट्री मिल गई, मुझे यहाँ पे ये डब्ल्यू पैटर्न मिल गया नीचे छोटा, मैंने यहीं एंट्री कर ली और वहाँ आगे प्रॉफिट, बड़ा प्रॉफिट। ये कहता हूँ मैं कि डब्ल्यू बड़े चार्ट पे डब्ल्यू पैटर्न में भी आपको छोटा कहीं पे पैटर्न या बुलिश सिग्नल मिल जाएगा, तो आप बॉटम के पास ही, ये पहला बॉटम, दूसरा बॉटम, डबल बॉटम के पास ही एंट्री कर सकते हो, तो आपको टारगेट बड़े मिलेंगे। यही मैं आपको सिखाना चाह रहा था कि माई स्टाइल ऑफ एंट्री क्या है। ऐसे मैंने यहाँ पर एक छोटा डब्ल्यू पैटर्न ढूंढ निकाला और मैं इसमें घुसा, और बड़ा डब्ल्यू पैटर्न तो फिर अपने आप कवर हो गया और प्रॉफिट बहुत ऊपर गए हैं इसके। ठीक है, और एग्जांपल देखते हैं फटाफट से। ये एग्जांपल है हमारे किस किसका है, ये है आइशर मोटर का। ये एक डाउन ट्रेंड है, गिर के फिर नीचे गिरना। यहाँ पे स्टॉक ने सिंपल डब्ल्यू पैटर्न बनाया और एक बॉटम, दूसरा बॉटम और निकल गया। अब ये मैं यहाँ पे कहाँ पे एंट्री करता दोस्तों, इसे इस कैंडल को कहते हैं हैमर कैंडल, तो मैं इस कैंडल पे एंट्री करता अपनी। यहाँ पे भी देखिए अच्छी एंट्री मिल रही है, हर पैटर्न में हर जगह पे नेकलाइन पे भी जो एंट्री कर रहे हैं उनको भी प्रॉफिट मिल रहा है। ऐसा नहीं है जो नेकलाइन पे एंट्री कर रहे हैं, आपने पीछे वाले चार्ट चाहे देखे हो, चाहे आपको मैंने एक्सिस बैंक का दिखाया हो, आपने यहाँ नेकलाइन पे एंट्री करी है तो आपको यहाँ पे मिला होगा, चाहे मैंने आपको दिखाया हो nifty का, कहाँ है nifty, चाहे nifty में आपने नेकलाइन पे एंट्री करी हो, तो नेकलाइन पे एंट्री करने में बुकिश पैटर्न भी बहुत बढ़िया वर्क करता है। यही खासियत है इस पैटर्न की, ये बहुत प्यारा पैटर्न है दोस्तों। मैं मुझे ये पैटर्न बहुत पसंद है और मैं जो भी पैटर्न सिखा रहा हूँ मुझे सारे ही पसंद है, तभी मैं सिखा रहा हूँ। पैटर्न तो और भी हज़ारों होते हैं, लेकिन मैं आपको वही पैटर्न सिखा रहा हूँ जो वर्क ज़्यादा करते हैं, जिन, जिनके साथ मुझे काम करते करते सालों हो गए हैं, जो मेरे लिए वर्क करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो रिस्की कहूँ या फिर मेरे टाइप की एंट्री यहाँ पे हो जाती है, और यहाँ पे भी एंट्री कर रहे हो तो क्या दिक्कत है, तो भी प्रॉफिट बड़ा ही मिल रहा है और ठीक है एंट्री मिल रही है, यहाँ पे भी एंट्री मिल रही है आपको। ठीक है दोस्तों, और, और देखते हैं एक दो एग्जांपल और देख लेते हैं दोस्तों। ये एग्जांपल मैं आपको दिखाना चाहूँगा क्योंकि सब में सिर्फ वही दिखाना कि प्रॉफिट प्रॉफिट भी सही नहीं होता। तो यहाँ पे एक पहले डब्ल्यू पैटर्न बना, ठीक है, लेकिन इसने नेकलाइन क्लोज नहीं करी। जिसने यहाँ पे ट्रेड ली होगी, ये जो मेरा स्टाइल है ट्रेड लेने का, उसको एक प्रॉफिट मिल गया होगा। प्रॉफिट लेके जैसे मैंने बताया था कि नीचे आ रहा होगा तो मैं निकल जाऊंगा, छोटा प्रॉफिट बुक कर लूँगा, या तो वो कर लिया होगा, नहीं तो स्टॉप लॉस तो इसके नीचे ही होगा, तो स्टॉप लॉस तो हिट नहीं हुआ और बाद में बड़ा प्रॉफिट मिला है। तो अब यहाँ देखेंगे ये डब्ल्यू पैटर्न, छोटा डब्ल्यू पैटर्न और ये बड़ा डब्ल्यू पैटर्न, दो पैटर्न हो गए। दोबारा दिखाता हूँ, छोटा डब्ल्यू पैटर्न और बड़ा डब्ल्यू पैटर्न। कहीं भी एंट्री लियो प्रॉफिट आपको मिला है। डब्ल्यू डब्ल्यू बोल रहा हूँ मैं, मतलब डबल बॉटम ही है। यहाँ पे देखेंगे तो एक बॉटम, दो बॉटम, और बड़ा देखेंगे तो एक बॉटम और दूसरी बॉटम। यहाँ पे एंट्री हो गई। यहाँ पे फिर एक बनाया डब्ल्यू, फिर ऊपर लेके गया यहाँ से। यहाँ पे फ्लैग एंड पोल भी मिल गया आपको, बड़े सारे पैटर्न मिल जाते हैं मार्केट के अंदर। ये अपना आईसीआईसीआई बैंक है, ये एक बड़ा ड्रॉप, पहला बॉटम, दूसरा बॉटम और यहाँ पर बूम, ये नेकलाइन क्रॉस हुई है। आपका इतना प्रॉफिट तो आपको यहाँ पर भी मिल गया। अगर नीचे एंट्री नहीं मिल पाई क्योंकि मुझे कोई ऐसी बुलिश कैंडल नहीं दिख रही है यहाँ पे नीचे, तो मैं भी नहीं ले पाता, लेकिन अगर यहाँ भी एंट्री होती तो भी आपको बड़ा प्रॉफिट मिल जाता दोस्तों। एक ये इन्फोसिस का चार्ट और देख लेते हैं। यहाँ पे डाउन ट्रेंड, डाउन ट्रेंड के बाद ये फर्स्ट बॉटम बना हमारा, स्टॉक ऊपर गया, सेकंड बॉटम, या तो नीचे एंट्री ले पाए तो ठीक है, नहीं ले पाए तो नेकलाइन पे भी एंट्री ले रहे हैं तो आपको टारगेट आपका ये वाला टारगेट तो यहाँ पर मिल ही गया है। तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे पैटर्न दिखाए हैं। अगर आपको इसमें से कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है मुझे ज़रूर बताइए। अगर मैं बहुत ज़्यादा स्लो जाता हूँ तो भी कमेंट करके बताइए। देखिए उसमें तो मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। <laughs> अगर मैं स्लो जाता हूँ तो मैं आपको रीज़न बता चुका हूँ कि मुझे लगता है कि कोई और अभिषेक सिक्का जैसे मैं था नया नया, वो भी वहाँ बैठे सीख रहा है, तो मैं उसके लिए स्लो जाता हूँ। अगर मैं फास्ट जाता हूँ तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं थोड़ा और स्लो होने की कोशिश करूँगा ताकि आपको बेटर समझ में आए। आज की पैटर्न में इतना ही था दोस्तों। मैं कोशिश करूँगा कि इसी वीक में आपको इसका जो अपोजिट पैटर्न होता है डबल टॉप, वो सिखा दूँ मैं आपको। मैं आज नहीं सिखा रहा हूँ क्योंकि मैं फिर जल्दबाजी में सिखाता ताकि वीडियो बहुत लंबी ना हो और शायद मैं आपको इतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाता, इतने अच्छे से अभी एक्सप्लेन किया है। मैं कोशिश करूँगा संडे अगर मुझे टाइम मिला तो मैं संडे ही डाल दूँगा उसकी वीडियो, अगर नहीं मिल पाया तो फिर नेक्स्ट वीक फ्राइडे मैं आपको डबल टॉप की वीडियो यहाँ पर दे दूँगा। अगर मुझे इस वीडियो पर हंड्रेड से ज़्यादा लाइक मिल जाते हैं, मैं टारगेट है मेरा हंड्रेड लाइक्स का, मुझे मिल जाते हैं तो मैं मिड वीक में ही वेडनेसडे के आसपास ही आपको डबल टॉप की वीडियो बना के डाल दूंगा, आपको फ्राइडे तक का वेट नहीं करना पड़ेगा। सो देखते हैं दोस्तों कितना पसंद करते हैं आप लोग मुझे, क्या मुझे हंड्रेड लाइक्स देते हैं या नहीं देते हैं।
सो, दिए आप लोगों ने पहले और वीडियोस में हंड्रेड क्या फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड लाइक्स भी हैं। So thank you so much for your love. लेकिन वो सब लंबे टाइम में मिले हैं, मैं शॉर्ट टर्म में इस पर टारगेट कर रहा हूँ। लेट्स सी आप लोगों का रिस्पॉन्स कैसा आता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है, सीखने को मिला है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मेरा अलविदा कहने का समय है। Thank you so much for your time. Tata, bye bye.